जय गुरुदेव, जय जिनेंद्र। कैसे हैं आप सब? Aarzoo ek khwaish में आप सभी का स्वागत है। आज की विशेष जानकारी में हम बात करेंगे अमावस्या की। अमावस्या कब है, क्या सही तिथि है, कब से कब तक है और क्या विशेष इसमें उपाय करना चाहिए। और ये जो अमावस्या है ये है आषाढ़ की अमावस्या, तो क्या महत्व रखती है ये अमावस्या और इसमें कौन-कौन से ऐसे कार्य किए जाएं जिससे आपके जीवन में नई खुशियों का संचार हो, आपके पितृ प्रसन्न होंगे तभी वे आपको आशीर्वाद देंगे और आपको जीवन में आगे सफलता मिलेगी। तो देखिए, आषाढ़ का महीना चल रहा है। इस बार ये अमावस्या 9 जुलाई दिन शुक्रवार को पड़ रही है। अमावस्या तिथि हर महीने के कृष्ण पक्ष की अंतिम तिथि को अमावस्या कहलाती है। आषाढ़ मास की अमावस्या तिथि को हलहारनी अमावस्या और आषाढ़ी अमावस्या के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन हल और खेती में उपयोग होने वाले जो उपकरण होते हैं उनकी भी पूजा की जाती है। इस तिथि पर किसान बहुत ही विधि विधान के साथ हल का पूजन करते हैं और ईश्वर से अपनी फसल को हरी भरी रहने के लिए कामना करते हैं, प्रार्थना करते हैं। तो सभी किसान भाइयों के लिए, सभी किसानों के लिए, खेती करने वालों के लिए ये अच्छा अवसर है। इस अमावस्या को अपने जितने भी आपके हल हैं उनकी अवश्य पूजा करें ताकि आपको इनसे आगे भी और अधिक लाभ मिलते रहें, आपकी फसल अच्छी हो। इसी के साथ साथ अमावस्या के दिन पितरों का श्राद्ध करने के लिए भी ये दिन बहुत शुभ माना गया है। इसलिए पितरों के तर्पण के लिए आषाढ़ अमावस्या के दिन नदी में स्नान और दान पुण्य आदि करना चाहिए। तो अभी तो बहुत स्थिति सुधर गई है, फिर भी अगर नदी में स्नान ना किया जाए तो घर में ही पानी में गंगा जल डालकर उससे स्नान करें तो भी बेहतर है। स्नान आदि करके गंगा जल से घर में ही आप तर्पण करें अपने पितरों के निमित्त। ये कार्य आपको ज़रूर करना चाहिए। तो चलिए अब अमावस की तिथि कब से कब तक है ये हम बात कर लेते हैं। आषाढ़ मास की अमावस्या तिथि 9 जुलाई की सुबह पाँच बजकर सतारह मिनट से शुरू होकर, मेरे सिटी के हिसाब से पाँच बजकर सतारह मिनट से शुरू होकर 10 जुलाई की सुबह छः बजकर सैंतालीस मिनट पर समाप्त होगी। तो इस हिसाब से 10 जुलाई को सुबह छः बजकर सैंतालीस मिनट पर अमावस्या अगर ख़त्म हो रही है तो सूर्य उदय की अमावस्या 10 तारीख को भी मानी जाएगी, जो कि शनिवारी अमावस्या पड़ेगी। शनिवार के दिन होने के कारण इसका विशेष महत्व और भी बढ़ गया है।
नौ तारीख को पितरों के निमित्त कार्य किए जाएंगे और शनिवार को आप अपने पारिवारिक और भी छोटे मोटे जो भी उपाय आप करना चाहें, इसमें धन वृद्धि के लिए, आकस्मिक धन प्राप्ति के लिए, घर में सुख शांति बनाए रखने के लिए, घर से नकारात्मकता को मिटाने के लिए, इस तरह के जितने भी उपाय अमावस्या को किए जाते हैं वो सभी आप शनिवारी अमावस्या अर्थात दस तारीख को कर सकते हैं। नौ तारीख की संध्या के समय आपको पूरे घर में सरसों के तेल के दिए जलाने चाहिए। तो फिर इसके बाद जितना उचित हो सके दान दक्षिणा करनी चाहिए। अमावस्या के दिन पितरों की आत्मा की शांति के लिए उपवास भी आप कर सकते हैं। आप चाहें तो दोनों ही दिन, शुक्रवार नौ तारीख को, शनिवार दस तारीख को, दोनों ही दिन दान कर सकते हैं। अन्न का दान करें, किसी भी तरह का दान करें, बिल्कुल करना चाहिए, क्योंकि दान देने से पुण्य की प्राप्ति होती है और मरने के बाद भी आपको मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो ज़रूर दान इस समय में करना चाहिए। आषाढ़ मास के अंत में बारिश का मौसम शुरू हो जाता है, अर्थात चतुर्मास भी शुरू हो जाता है और अमावस्या समाप्त होते ही प्रतिपदा जो लगती है, इसी प्रतिपदा को गुप्त नवरात्रि भी शुरू हो जाती है, जिसमें तांत्रिक क्रियाएं की जाती हैं। जितने भी तांत्रिक होते हैं, खासकर गुप्त नवरात्रि में तांत्रिक ही अपनी विद्याओं को पावरफुल बनाने के लिए माँ शक्ति की आराधना करते हैं, दस महाविद्याओं का पूजन करते हैं। तो गुप्त नवरात्रि के बारे में पूरी जानकारी चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। फिर इसके बाद तो चलिए अभी बात कर लेते हैं अमावस्या के उपाय कब होंगे। तो देखिए, नौ तारीख को आप सभी उपाय दिन वाले कर सकते हैं। रात्रि का उपाय भी शुक्रवार को ही होगा। जैसे नींबू है, अनार है, जो भी आप रात्रि के उपाय करते हैं वो भी शुक्रवार को होगा। अब शनिवार अमावस्या जो है वो सुबह सात बजकर कुछ एक मिनट तक रहेगी और सूर्योदय की होने के कारण शनिवार के दिन सूर्योदय तक अमावस्या रहेगी, इसीलिए शनिवारी अमावस्या मानी जा रही है। और इसमें आप जो भी चाहें अपनी गृहस्थी में सभी परेशानियों को दूर करने के लिए, चिंताओं को दूर करने के लिए उपाय कर सकते हैं।
शनिवारी अमावस्या को खास उपाय करें। सात लौंग, सात लौंग अपने ऊपर से एंटी क्लॉकवाइज उतार कर चुपचाप ले जाकर चौराहे पर फेंक दें और पलट कर बिल्कुल भी ना देखे, चुपचाप घर आ जाएं और अपने हाथ पैर धोकर घर के अंदर प्रवेश करें। ऐसा करने से क्या होगा? ऐसा करने से आपके ऊपर अगर किसी ने कुछ किया कराया है, आपके ऊपर बार-बार नज़र लगती है, बहुत ज़्यादा नज़र लगती है, तो इस उपाय के करने के बाद आपके ऊपर कोई भी किया कराया सारी समाप्ति हो जाएगी। आपके ऊपर अगर नज़र लगती है तो इससे भी नज़र दोष भी हटता है। तो बहुत ही कारगर उपाय है, इसे अमावस्या के दिन अवश्य कर लीजिएगा। इसी के साथ साथ जिनकी कुंडली में शनि ग्रह कमज़ोर स्थिति में है, उन्हें इस दिन रात्रि को ओम शम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप अवश्य करना चाहिए। तो इससे शनिदेव प्रसन्न होते हैं और आपके जीवन में जो भी समस्याएं लगातार आ रही हैं, ऐसा करने से वो सभी समस्याएं हट जाएगी, आपके कार्य सफल होने लगेंगे। तो देखा आपने कितने आसान से उपाय हैं और इन चीज़ों का ध्यान रखते हुए आप हर कार्य करें। तो अमावस्या के बाद आएगी Gupt navratri और गुप्त नवरात्रि के साथ साथ उसी दिन ग्यारह जुलाई को रवि पुष्य योग भी है, बहुत ही शुभ योग है। रवि पुष्य योग के दिन ऐसा क्या किया जाए कि जिससे आपके घर में धन की बरसात होने लग जाए। कहने का अर्थ है कि कभी भी धन की कमी ना रहे। तो अगर आप ऐसा चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तभी रवि पुष्य योग पर बहुत ही कारगर उपाय की बात करेंगे। वीडियो आपके सामने जल्द ही होगी, आपके बस कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। तो चलिए अभी के लिए देते हैं वाणी को विराम, मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, अपने अपनों का भी ध्यान रखिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जय गुरुदेव, जय जिनेंद्र।